देखिए, कभी-कभी pitradosh की पूजा कराने के बाद भी जातक को ये संदेह रहता है कि उसकी पूजा का उसे फल मिला या नहीं, और कई बार एक साल बीतने के बाद, डेढ़ साल, दो साल बीतने के बाद भी जातक के जीवन में कष्ट रहते हैं। तो उसको इस बात का संदेह रहता है कि मेरी जो पूजा का फल है मुझे वो मिला या नहीं मिला, या जो मैंने अपने पितरों के निमित्त जो मैंने पूजा और संस्कार किए pitradosh Puja के थ्रू, क्या मुझे उसका कोई फल मिले या नहीं मिला या नहीं, इसको हम कैसे देखें। तो देखो, इसको भृगुनंदी नाड़ी, वैदिक ज्योतिष और प्रश्न शास्त्र के थ्रू हम इसको देख सकते हैं। देखिए, वैदिक ज्योतिष में एक बहुत फेमस शकट योग के बारे में चर्चा है, जो कि बृहस्पति और चंद्रमा के कॉम्बिनेशन से बनता है। अब अलग-अलग जगहों पर इसका अलग-अलग रूप में वर्णन है। जैसे अगर ये एक दूसरे से छः आठ बैठे हों, एक दूसरे से दो बारह बैठे हों, तो इसको शकट योग बोलते हैं। भृगुनंदी नाड़ी में भी अगर ऐसा कहा जाता है कि अगर ये एक दूसरे से दो बारह बैठे हों तो इनका परस्पर संबंध बताया जाता है कि आपस में वेल कनेक्टेड है। अब प्रश्न शास्त्र में भी अगर जातक आपसे ये पूछे कि मैंने pitradosh की पूजा करवाई है, मगर मैं ये जानना चाहता हूं कि क्या मुझे उस पूजा का फल मिला या नहीं, तो अगर जातक आपके पास उस पूजा के तीन महीने बाद, छह महीने बाद या एक साल बाद आपसे वो ये देखना चाहता है कि उसे उस पूजा का फल मिला नहीं मिला, तो आप उसकी कुंडली में भी देख सकते हैं, क्योंकि कुंडली में अगर छः आठ चंद्रमा और बृहस्पति बैठे होंगे या दो बारह बैठे होंगे, तो ऐसे में जातक को pitradosh की पूजा का लाभ इतनी जल्दी नहीं मिलता है। अगर आप कुंडली में भृगुनंदी नाड़ी के थ्रू देखना चाहते हैं, तब भी आप इस रूल को देख सकते हैं कि आप देखें कि वो दो बारह अगर एक दूसरे से बैठे हैं, परस्पर वो वेल कनेक्टेड हैं, तो भी आप देख सकते हैं कि ऐसे में जातक को उसकी पूजा का जो फल है वो इतनी जल्दी उसको नहीं मिलता। अब प्रश्न कुंडली को अगर हम थर्ड स्टेप जिसकी हम बात कर रहे हैं, एडवांस कॉन्सेप्ट है, अगर आप देखते हैं कि प्रश्न कुंडली में बृहस्पति और चंद्रमा एक दूसरे से छः आठ बैठे हों या दो बारह बैठे हों, तब हम ये कह सकते हैं कि जातक को उसकी पूजा का फल उसे संपूर्ण रूप में नहीं मिला। इसमें मैं एक चीज आपको और ऐड करना चाहता हूं, अगर बृहस्पति अग्नि तत्व राशि में है और चंद्रमा जल तत्व राशि में है तो ये पक्का इस बात की इससे जातक संतुष्टि कर सकता है। और जब आप उसे बताएं कि अगर बृहस्पति अग्नि तत्व राशि यानी कि मेष या फिर धनु राशि या फिर सिंह राशि में हो और चंद्रमा जो है वो जल तत्व राशि में हो, तब हम ये कह सकते हैं कि उसको उसकी पूजा का जो फल है उसे वो नहीं मिला। आप इसको इस सूत्र को लगा के देखिए। मान लीजिए बृहस्पति जो है वो बैठे हैं नवम भाव में और जो चंद्रमा है वो बैठा है अष्टम भाव में प्रश्न कुंडली में, तब चंद्रमा जल तत्व राशि में है और बृहस्पति अग्नि तत्व राशि में है और एक दूसरे से दो बारह बैठे हैं। तो यहाँ पे ये रूल आप लगा के देखें तब आपको पता चलेगा कि जातक को उसके pitradosh Puja का लाभ उसे नहीं मिला। अब इसमें आप एक स्टेप और आगे ले सकते हैं कि अगर बृहस्पति वक्री है, अगर बृहस्पति मान लीजिए नवम भाव में वक्री होके बैठे हुए हैं और चंद्रमा अष्टम में है, तो ऐसे में जब जो चंद्रमा है बृहस्पति की तरफ बढ़ रहा है तो जल जो कि एक अग्नि तत्व राशि की तरफ बढ़ रहा है, अग्नि तत्व की तरफ बढ़ रहा है, वो जल अगर आप उसे देखोगे तो वो जल वाष्पीकरण हो रहा है, यानी कि वो बृहस्पति ने उसे अपना ग्रास बना लिया है। तब भी ये दोनों सात्विक प्लेनेट होने के बावजूद भी हमने अगर हम प्लेनेट के तत्व और राशि के तत्व को पकड़ लें तब भी हम जातक का उससे बिना पूछे ही पेंडिंग कर्मा डिकोड करके प्रश्न कुंडली से भी बता सकते हैं और इमीडिएट प्रॉब्लम बताकर उसका उसको सोल्यूशन भी बता सकते हैं। अगर ऐसे ही बृहस्पति वक्री होके मेष राशि में बैठे हों और चंद्रमा पाइसिस राशि में बैठे हों और स्पेशली जो बृहस्पति हैं वो वक्री हों, तब भी ऐसे में ये दोष लगेगा। तो हम कैसे कंबाइन कर रहे हैं? एक तो हम वैदिक ज्योतिष का शकट दोष को लगा रहे हैं और हम क्या लगा रहे हैं, हम भृगुनंदी नाड़ी भी लगा रहे हैं और प्रश्न भी लगा रहे हैं। तो हम तीन तीन विद्याओं को यूज कर रहे हैं, ठीक है। उससे हम पता लगा रहे हैं कि कुंडली में जो पर्टिकुलर दोष है और जिस दोष निवारण के लिए जातक प्रयास कर रहा है, क्या उसका उसे फल मिला या नहीं। तो इस कॉम्बिनेशन को देखकर आप बिल्कुल बता सकते हैं कि जातक को इसमें और प्रयास करने की जरूरत है। अब मैं आपको इससे रिलेटेड एक छोटी सी कथा बताता हूं। देखिए, पुराणों और शास्त्रों में आप सबको पता है कि जब भागीरथी ने गंगा जी को धरती पे अवतरित करने के लिए जो अपने प्रयास किए, जो तपस्या करी, तो वो कहीं ना कहीं सबसे पहले भगवान शिव की जटाओं में आई, फिर उसके बाद उनको धरती पे आना था। देखिए, तब भी उनका जो वेग था वो बहुत तेज था।
तभी इसलिए शिव ने उनको अपनी जटाओं में समाया था, मगर तब उसके बाद भी वो वेग बहुत तेज था। तो जब उन्होंने वो धरती पे आई तो किसी कारणवश उन्हें एक ऋषि थे, उनके आश्रम से होके जाना था। उन ऋषि का नाम था जहनु ऋषि। जहनु ऋषि के आश्रम से जाना था। अब उस आश्रम से जब वो जा रही थी तो उस आश्रम में जितने भी व्यक्ति विशेष लोग थे, जहनु ऋषि को सम्मिलित करके वो सभी लोग घबरा गए कि लगता है कि हमारे आश्रम में बाढ़ आ गई है। उसी वक्त वहां पे भागीरथी भी जहनु ऋषि के आश्रम में थे। तो उन्होंने बोला कि ये तो माँ गंगा है, मगर जहनु ऋषि ने सोचा कि ये जो माँ गंगा है ये इनका किसी तरीके से घमंड दिख रहा है, एरोगेंस दिख रहा है। तो उन्होंने क्या किया, उस जल को, यानी पूरी जो गंगा नदी थी उनको उन्होंने ग्रास बना लिया और पूरा उनको निगल लिया और अपने पेट में रख लिया। मगर जब भागीरथी ने बोला कि आप इसको रिलीज करें क्योंकि इसी से ही मेरे जो एंसेस्टर्स हैं, जो मेरे पूर्वज हैं, उनकी आत्मा को शांति तभी मिलेगी। यानी कि जो सगर पुत्र हैं साठ हजार, उनकी आत्मा की शांति बहुत जरूरी थी। तब जाकर उनकी विनती पर जहनु ऋषि ने वापस से गंगा जो नदी थी उनको अपने कान से वापस निकाला, इसलिए उनका नाम जानवी है। तो गंगा नदी का एक नाम जानवी भी है। तो अगर आप देखें तो चंद्रमा कौन है? गंगा नदी है, ठीक है, और वो एक जलीय तत्व राशि को रिप्रेजेंट करते करती हैं। ऐसे ही जो ऋषि हैं बेसिकली वो अगर आप देखोगे तो ऋषियों के अपने अपने जो उनके व्यवहारों से आप पहचान सकते हैं कि वो किस राशि में वो कैसा बिहेव करेंगे, ठीक है। तो इस कथा को, इस माइथोलॉजी को जोड़कर भी आप बहुत कुछ अनुमान लगा सकते हैं और अलग-अलग जगहों पर आप इसके कॉम्बिनेशन लगाकर सीख सकते हैं। मैंने आपको एक या दो रूल बताने की कोशिश की है, आप इसको लगा के देखिए। ये बहुत ही आ, आ, ऐसी क्लासिक चीजें हैं जो कहीं मेंशन नहीं है इनके बारे में, ये गुरुओं से सीखी हुई चीजें हैं और इसमें मैंने तीन चीजों को समावेश किया है, बल्कि ज्यादा चीजों को ही बताया क्योंकि मैंने इसमें तत्वों के बारे में बताया है, तत्व कैसे प्रभावित करते हैं, वक्री वक्री जो एक प्लैनेट हो जाता है तो वो कैसे प्रभावित करता है, और इसके अंदर हमने भृगुनंदी नाड़ी की बात भी की है, हमने प्रश्न शास्त्र के बारे में भी की है, वैदिक ज्योतिष के बारे में बात की है। तो कम से कम हमने इसमें पांच छह चीजों को सम्मिलित करके हमने देखा है। तो अगर आपको कोई ऐसी कुंडली मिलती है जिसमें जातक बोले कि मुझे अपने जो pitradosh Puja का फल है मुझे वो जानना है कि वो मुझे मिला या नहीं, तो आप प्रश्न कुंडली लगाकर भी देख सकते हैं। अगर आपको ये रूल मिलते हैं कि चंद्रमा और बृहस्पति एक दूसरे से छह आठ बारह बैठे हों या एक दूसरे से दो बारह बैठे हों, ठीक है, उनकी पोजीशन कैसी भी हो सकती है। कुछ लोग चंद्रमा से देखते हैं, उनको एक भाव आगे पीछे, कुछ लोग बृहस्पति से देखते हैं, मगर इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, आप वो रूल कैसे भी लगा सकते हैं। तो ये जो मैंने कॉम्बिनेशन बताया, इसका बताने का जो मीनिंग था वो ये था कि अगर जीवन में इस तरीके के आपको कॉम्बिनेशन मिलेंगे किसी के जा, जातक की कुंडली में, तो आप वो देखेंगे कि वो कुंडली थोड़ी सी पीड़ित होती है और जातक को अपनी मेहनत का फल नहीं मिलता है और जातक को बहुत मेहनत करनी पड़ती है और उसको समय समय पर कुछ ना कुछ कठिनाइयाँ, कुछ ना कुछ जो मुसीबतें हैं, रोड ब्लॉक्स आते रहते हैं। ठीक है, तो आप इस कॉम्बिनेशन को इस तरीके से देखें और समझने का प्रयास करें।